अगस्त में SUPREME COURT का एक डिसीजन आया था। डिसीजन था कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती में बीएड डिग्री जो है वो मान्य नहीं होगी। बीएड के आधार पर कोई अभ्यर्थी प्राथमिक शिक्षक नहीं बन पाएगा। 11 अगस्त का निर्णय था और उस निर्णय से पहले अगर आप लोगों को ध्यान हो, बीपीएससी ने बिहार में 1,70,000 पदों के लिए आवेदन मांग लिए थे और 1,70,000 पदों पर भर्ती की प्रक्रिया जो है वो जारी थी। उसके बीच में ये डिसीजन आया था और प्राथमिक अभ्यर्थियों के लिए प्राथमिक शिक्षक भर्ती में जो है बीएड को मान्य किया था बीपीएससी ने, क्योंकि पहले माना जा रहा था कि बीएड जो है वो मान्य है। उसके बाद ये कोर्ट का डिसीजन आ गया। तो कोर्ट का डिसीजन जब आ गया तो बिहार सरकार को इस कोर्ट के डिसीजन के आलोक में निर्णय ये लेना पड़ा कि उन्होंने भले ही बीएड वालों से फार्म भरवा लिया था, एग्जाम भी भले ही उन्होंने दे दिया है, लेकिन वो जो है उनका रिजल्ट जारी नहीं किया गया, उनको रिजल्ट से बाहर करना पड़ा क्योंकि SUPREME COURT का ऐसा आदेश था। इसके विरोध में जो है वो बिहार प्राथमिक युवा शिक्षक संघ की ओर से एक याचिका दायर की गई थी और उसमें कहा था कि ये निर्णय जो है वो क्यों लिया है बिहार सरकार ने, बीपीएससी को हमें सम्मिलित करना चाहिए था। तो इस पर जो है कल सुनवाई हुई है 31 अक्टूबर को, और 31 अक्टूबर को सुनवाई होकर के जो जस्टिस अनिरुद्ध बोस की बेंच है उन्होंने कहा कि 11 अगस्त 2023 के बाद प्राथमिक विद्यालयों में बीएड पास अभ्यर्थी शिक्षक नहीं बन पाएंगे। अभी तक वैसे जितनी बार भी जिस जिसने भी प्रयास किया सबको यही आंसर जो है SUPREME COURT की तरफ से मिला, परंतु बिहार शिक्षक भर्ती में थोड़ी सी आशा लग रही थी कि बीएड अभ्यर्थियों को कहीं कोई चांस मिल सकता है, क्योंकि सरकार भी चाहती थी, बीपीएससी चाहता था कि बीएड अभ्यर्थियों को जगह मिले, परंतु सरकार ने इसको भी जो है खारिज करते हुए अब ये अंतिम मोहर लगा ही दी है। आज के बाद से अब कोई आशा की किरण नहीं बचती है कि बीएड अभ्यर्थियों को प्राथमिक शिक्षक भर्ती में जगह मिलेगी। और सरकार ने, SUPREME COURT ने साफ कहा कि 11 अगस्त 2023 के बाद से प्राथमिक स्कूलों की शिक्षक नियुक्ति में बीएड मान्य नहीं होगी। इससे 3,90,000 ऐसे बीएड डिग्रीधारी जिन्होंने आवेदन किया था बिहार बीपीएससी में, बिहार शिक्षक भर्ती में, उनको करारा झटका लगा है, ऐसा न्यूज़ पेपर की कटिंग भी कह रही है। और मैं आप लोगों को अगर केस जो है वो केस का स्टेटस दिखाऊं, जहां आप लोग वेबसाइट पर जाकर के देखेंगे तो आप लोग लिख ही रहे हैं कि इसको डिस्पोज कर दिया गया है सुनवाई में, और फाइनली जो है अब यही कहा गया है कि 11 अगस्त के बाद प्राथमिक शिक्षक भर्ती में बीएड जो है मान्य नहीं होगी। आगे इसके बाद आने वाली किसी भी भर्ती में अभी कोई गुंजाइश नहीं है कि बीएड डिग्रीधारियों को मान्यता मिलेगी इसके लिए।
तो महत्वपूर्ण जानकारी थी ये वाली आप लोगों के लिए। अब बीएड डिग्रीधारी जो है, लेकिन अभी जो बिहार सरकार के द्वारा जो वैकेंसी निकाली जा रही है, जिनका नोटिफिकेशन आप लोगों को जल्दी दिखाई देगा दिसंबर में जिसकी परीक्षा भी है, उसमें बीएड डिग्रीधारी मान्य होंगे, क्योंकि वो प्राथमिक शिक्षक भर्ती नहीं है। 6 से 8, 9 से 10, 11 से 12 की भर्ती है और उसके लिए एलिजिबल बीएड डिग्रीधारी जो है वो एलिजिबल है, परंतु प्राथमिक विद्यालय की भर्ती कहीं भी निकलती है उसके लिए आप एलिजिबल नहीं है। तो आप लोग जो है अपना एक निश्चित पक्ष जो है वो रखिए कि अब आपको 6 से 12 के लिए ही आवेदन करना है, 1 से 5 के लिए आवेदन नहीं करना है। नमस्ते। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कोई प्रश्न तो छोड़ दीजिएगा।